नमस्कार, आप देख रहे हैं TheiNdiatop, मैं हूं Aadesh Puri. बिहार सरकार के गृह मंत्रालय ने ये फैसला लिया है कि अब आपराधिक मामलों की जांच के लिए, उसकी प्रगति को देखने के लिए अनुसंधान किस दिशा में जा रहा है, सुस्ती तो नहीं बढ़ती जा रही है, इसके लिए एक मॉनिटरिंग टीम का गठन करने का निर्णय लिया है और इसको लेकर प्रारूप भेज दिया गया है। आपको बता दें हम कि इसमें जो है एक एसपी, सात डीएसपी, तेरह इंस्पेक्टर, आठ एएसआई और ग्यारह सिपाही के पद सृजित करने की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा इक्कीस कंप्यूटर ऑपरेटर और आठ ड्राइवर सिपाही का भी पद सृजित करने की घोषणा की गई है। अब इन्वेस्टिगेशन मॉनिटरिंग सेल यानी कि आईएमसी में इन सभी पदों को भरने की कवायद तेज हो गई है। आपको बता दें हम कि जून महीने में सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई थी। इस बैठक में bihar pulice में इन्वेस्टिगेशन मॉनिटरिंग सेल के गठन को लेकर स्वीकृति दी गई थी। और सबसे बड़ी बात हम बता दें आपको कि ये जो मॉनिटरिंग सेल में अभी जिनकी भर्ती की जाएगी वो सारे रिटायर्ड पुलिस कर्मचारी रहेंगे, अधिकारी रहेंगे। एसपी जो रहेंगे वो भी रिटायर्ड रहेंगे, सात डीएसपी जो है वो भी रिटायर्ड रहेंगे। और आपको बता दें कि पटना जो हेडक्वार्टर है उस रेंज में एक डीएसपी रहेंगे जो कि देखेंगे कि जो आपराधिक मामले हैं उनका कार्रवाई का जो इन्वेस्टिगेशन है उसका दर क्या है, रफ्तार क्या है। वही आपको बता दें कि पटना के बाहर दो रेंज में एक डीएसपी को रखा जाएगा और इन सभी पर निगरानी रखने के लिए पूरे स्टेट में एक एसपी स्तर का अधिकारी रहेगा। और सबसे बड़ी बात हम बता दें आपको कि रिटायर्ड लोग को रखा गया है, ये काफ़ी अपने आप में आश्चर्य है कि रिटायर्ड पुलिसकर्मियों को इसमें रखा गया है। और ये प्रावधान किया गया है कि जब तक सीधी भर्ती नहीं हो जाती तब तक ये रिटायर्ड लोग ही ये देखेंगे कार्य को। अब देखने वाली बात है कि रिटायर्ड अफसर हैं और निगरानी करना है, निगरानी करने में कितना जो है ये सक्षम हो पाते हैं और जितना टीम रखा गया है, ये टीम कोई बहुत बड़ी टीम नहीं है। बिहार में देखें तो जितने मामले हैं, जितने आठ सौ से अधिक थाना है यहाँ पर, अड़तीस जिला है, सौ से अधिक अनुमंडल हैं, तो एक बहुत बड़ी प्रशासनिक पुलिसिंग वाला इलाका है बिहार। ऐसे में सौ से भी कम जो जवान हैं, जो अधिकारी हैं, कैसे इसका मॉनिटरिंग कर पाएंगे, ये अपने आप में प्रश्न है। और सबसे बड़ी बात, जब इसका गठन किया जाना था और कैबिनेट से मंजूरी मिलनी थी तो इसके लिए एक भर्ती की जाती और या फिर जो सर्विंग जो अफसर हैं उनको लगाया जाता, क्योंकि ये ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। रिटायर्ड जो है उन वो ज़्यादा इफेक्ट नहीं डाल पाते हैं। उन निगरानी भले ही करके अपना रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी किस कारण से देरी हो रहा है, लेकिन वो दबाव नहीं बना सकते हैं। और पुलिस अधिकारी जो है वो दबाव ज़्यादा उनका सुनने का भी कारण कम है क्योंकि वो ऑलरेडी रिटायर्ड हो चुके हैं। तो आपको बताएं कि बिहार में मॉनिटरिंग सेल का गठन किया गया है गृह विभाग के अंतर्गत, और ये बिहार में जितने भी पुलिस थाने हैं या कोई भी केस है आपराधिक मामलों से जुड़ा हुआ, उनका मॉनिटरिंग करेंगे। और ये प्रयास इनका रहेगा कि बिहार में जल्द से जल्द आपराधिक मामले का निपटारा किया जा सके, ताकि लोगों में जो पुलिसिंग है, पुलिस के, के साथ एक जो न्याय का लोग उम्मीद लोग लगाए रहता है, उस न्याय में लोगों का विश्वास बना रहे, विश्वास बहाली हो और पुलिस पब्लिक जो संबंध है वो ज़्यादा मजबूत हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें और हमारे चैनल TheIndiatop को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।